अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज ऐसा डेजर्ट बनाएँगे हम जो नए साल को और भी रंगीन बना देगा और घर में रखे हुए सामान से हम ये डेजर्ट बनाएँगे। बहुत ही ज़्यादा लजीज बनता है और घर में जो भी सामान है उसको हम सब यूज़ में भी कर लेते हैं और एक बहुत ही ज़्यादा टेस्टी डेजर्ट बनाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने ली ली है एक कप व्हिप क्रीम। व्हिप क्रीम हमने ये केक वाली ली है। इसको कितना व्हिप करना है ये हम आपको दिखा देंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो यहाँ पर इसको हमने व्हिप करना शुरू कर दिया है। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होती है। तो इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा कंडेंसर मिल्क। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है इसमें। तो यहाँ पर हमने एक से दो चम्मच डाल दिया है और इसको फिर हम मिक्स कर देंगे। अगर आप नहीं डालना चाहते तो नहीं डालें, तब भी इसका बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। तो बस इसको इतना लिक्विड ही रखना है और इसको नहीं फेंटेंगे। और यहाँ पर हमने दो बॉल ले लिए हैं। आप चाहें तो बड़ी डिश में भी बना लें, छोटी में भी बना लें, कैसे भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमने ये लिया है केक। तो यहाँ पर हमने प्लम केक ले लिया है। या आपके घर में जो भी केक है वो उसका आप यूज़ कर सकते हैं, या बिस्किट है तो उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर इस तरह से हमने इस तरह से नीचे पहले केक रख देंगे। ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट बन के तैयार होगा और नए साल पर आप इसको बनाइएगा और मेहमानों को खिलाइएगा और उनकी तारीफ़ें लीजिएगा। बहुत ही अच्छा बनकर ये तैयार होता है। तो फिर इसके ऊपर हम डाल देंगे थोड़ा सा शुगर सिरप। या आपके पास जैसे रसगुल्ले होते हैं उनका सिरप बच जाता है तो वो भी आप यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर। तो हमने दो दो चम्मच वो डाल दिया है और इसके ऊपर फिर इसके ऊपर हम ये व्हिप क्रीम डाल देंगे जो हमने व्हिप करके रखी थी। आप चाहें तो पहले नीचे व्हिप क्रीम भी डाल सकते हैं, फिर केक भी लगा सकते हैं, मगर इस तरह से भी ये सब में ही व्हिप क्रीम पहुंच जाएगी। यहाँ पर हमने भरकर एक बड़ा चम्मच व्हिप क्रीम डाल दी है। फिर यहाँ पर हमने ये लिया है कस्टर्ड, इसको हमने बना लिया था और फ्रीज में रख दिया था। आप इसको डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसकी जगह फ्रूट भी और ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं जो आपको पसंद है। तो यहाँ पर सिर्फ हमने केला यूज़ किया है। आप चाहें तो कलरफुल फ्रूट ले सकते हैं, वो भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें सब बहुत अच्छे लगते हैं। इस तरह से इसको हम लगा देंगे और फिर यहाँ पर हमने थोड़े से ग्रेप्स डाल दिए हैं। इस तरह से इसमें पहले ग्रेप्स डाल देंगे, फिर यहाँ पर हम जेली यूज़ करेंगे। तो ये जेली हमने ग्रीन कलर की जेली यूज़ की है। आप चाहें तो कोई सी भी जेली को यूज़ कर सकते हैं।
और फिर इसके ऊपर थोड़ा सा कस्टर्ड और डाल देंगे। ये बहुत ही ज़्यादा शानदार बनकर तैयार होता है। फिर इसके ऊपर थोड़ी व्हिप क्रीम और डाल देंगे। फ्रेंड्स, आपको याद दिला दें, अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है, आप हमारे नए चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे कि आपको हमारी इजी रेसिपी का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो यहाँ पर हमने कलरफुल चेरी डाल दी है, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। और थोड़े से बादाम काट कर डाल दिए हैं, आप चाहे तो कोई सा भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। थोड़े से हम इसमें किशमिश डालेंगे। ये बहुत ही जल्दी बनने वाला डेज़र्ट है। और यहाँ पर हमने ये डाल दी है चेरी, जो बड़ी वाली चेरी आती है वो लगा देंगे यहाँ पर। और यहाँ पर हमने थोड़े से डाल दिए हैं ये, तो इसमें हम ऊपर से डाल देते हैं थोड़े से चोको चिप्स, इससे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप इसमें कोई सा भी फ्रूट्स, कोई सा भी कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। ये सब मिक्स करके आप बहुत ही ईज़िली इसको घर में नए साल के लिए तैयार कर सकते हैं और sabka muh metha करा सकते हैं नए साल की खुशियों के लिए, जिससे कि नया साल आपकी ज़िंदगी में खुशी भर कर बनकर आए और खुशियाँ दे। तो इसी तरह हम इसमें बड़े बॉल में भी बना लेते हैं। अगर आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगती है प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ऊपर से हमने डाल दिया है इसमें चॉकलेटी केक थोड़ा, इससे बहुत ही अच्छा लगता है, ये इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप देखकर ख़ुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये खाने में कितना टेस्टी होगा। अल्लाह हाफिज़।